Hello everyone, मैं हूँ Kirtika and welcome to a new episode of Healthy Wealthy. और आज मेरे साथ है yoga एक्सपर्ट रितु गुप्ता। Thyroid आपके नेक में एक बटरफ्लाई शेप एंडोक्राइन ग्लैंड है जो ऐसे हार्मोन्स रिलीज करता है जिससे आपके मेटाबॉलिज्म कंट्रोल में रहे। इसका कारण हो सकता है iodine deficiency, auto immune diseases और it can be hereditary. तो आज हम ऐसे 3 आसन सीखेंगे जो आपके थ्रोट को स्टिमुलेट करेगा और आपके thyroid प्रॉब्लम्स को प्रिवेंट करेगा। So let's get started.
हमारे पहले आसना का नाम है उष्ट्रासन कैमल पोज। यह आपके thyroid ग्लैंड के ब्लड सर्कुलेशन को बढ़ाएगा, साथ ही स्पाइन को स्ट्रेच करेगा। आइए शुरू करते हैं उष्ट्रासन कैमल पोज। उसके लिए आप वज्रासना में ही बैठेंगे। उसके बाद अपनी नी पे आएंगे, शोल्डर डिस्टेंस रखेंगे, शोल्डर को रोल बैक करेंगे, इनहेल करते हुए, एक्सहेल करते हुए अपनी एड़ियों को पकड़ेंगे। सेम आप दूसरे हाथ के साथ भी यही करेंगे। कोर को इंगेज करते हुए आगे पुश करते हुए, नेक को न्यूट्रल करते हुए पीछे ड्रॉप करेंगे। आप होल्ड करेंगे 5 से 10 सेकंड के लिए और धीरे धीरे वापस आएंगे। हमारे अगले आसना का नाम है धनुरासन बो पोज। ये हाइपोथायराइड पेशेंट्स के लिए बहुत ही लाभदायक आसना है और साथ ही साथ आपके बैक को स्ट्रॉन्ग करेगा। आइए शुरू करते हैं धनुरासना बो पोज। उसके लिए आपको उल्टा लेटना होगा। आप चेस्ट को भी नीचे लगाएंगे और लेग्स को भी नीचे रखेंगे, पूरी बॉडी को नीचे छोड़ देंगे। राइट नी को बेंड करेंगे, लेफ्ट नी को बेंड करेंगे, थोड़ा सा अपर बॉडी को उठाएंगे और फिर आप अपने टो को भी पकड़ सकते हैं, आप अपने एंकल को भी पकड़ सकते हैं। इनहेल करते हुए आप अपनी बॉडी को स्ट्रेच करते हुए ऊपर की तरफ आएंगे। होल्ड करेंगे 5 से 10 सेकंड के लिए और रिलैक्स करते हुए नीचे जाएंगे। रिलैक्स।
हमारे अगले आसना का नाम है पूर्वोत्तान आसन, रिवर्स प्लैंक। यह आपके thyroid ग्लैंड के फंक्शनिंग को इम्प्रूव करेगा, साथ ही साथ आपके रिस्ट और शोल्डर को भी स्ट्रॉन्ग करेगा। आइए शुरू करते हैं पूर्वोत्तान आसन, रिवर्स प्लैंक। उसके लिए आप सीधा बैठेंगे, लेग्स को साथ में मिलाते हुए आर्म्स को आप शोल्डर, रिस्ट और शोल्डर के अलाइनमेंट को मेंटेन करेंगे। आप फिंगर्स को अंदर भी रख सकते हैं, फिंगर्स को आउट भी रख सकते हैं, अपनी कंफर्टेबल, आप जिसमें जितना कंफर्टेबल है। अपलिफ्ट करेंगे हिप्स को, कोर को इंगेज करते हुए ऊपर अपलिफ्ट और नेक न्यूट्रल। इस पोजीशन को आप होल्ड करेंगे 5 से 10 सेकंड के लिए और धीरे धीरे नीचे आ जाएंगे। वापस से एक बार और इनहेल करते हुए आप फीट को नीचे की तरफ खींचते हुए, हिप्स को ऊपर ले जाते हुए, रिस्ट और शोल्डर के अलाइनमेंट मेंटेन करते हुए, neck neutral, normal breathing, hold and relax.
तो ये थे 3 आसनास जो आपकी thyroid की फंक्शनिंग को इम्प्रूव कर सकता है। So if you enjoyed this video, do give it a like, share and subscribe to this YouTube channel and comment down below which video do you want to see next. Till then, this is Kirtika from Zee Media.